जय श्री कृष्णा दोस्तों, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आज जिस विषय पर आपको जानकारी देने जा रहे हैं, जिस विषय पर आपसे बातचीत करने वाली हूँ इस वीडियो के माध्यम से, जो भी व्यक्ति इस वीडियो को देखता है, इस जानकारी को प्राप्त करता है, उसे अवश्य अपनी बहुत सारी समस्याओं से मुक्ति पाने का एक साधन मिलने वाला है। एक ऐसी जानकारी है जो आपको अवश्य होनी चाहिए। इस उपाय को करने के बाद आप अपने जीवन से बहुत सारी समस्याओं को दूर कर सकते हैं। आप सभी ने सुना होगा कि हम जिसको मानते हैं, जो हमारे इष्ट हैं, जब हम उनसे विनती करते हैं तो हमारी विनती अवश्य पूरी होती है। जो भी हम विश मांगते हैं, जो भी हम मनोकामना करते हैं, इच्छा करते हैं, हमारी अवश्य पूरी होती है। लेकिन स्ट्रॉन्ग तरीके से जब हम अपने इष्ट से, यूनिवर्स में हम अपनी प्रार्थना रखते हैं, विनती रखते हैं, शीघ्र और अवश्य पूरी होती है। उसका तरीका अवश्य अलग-अलग होता है, लेकिन आज जो तरीका बताने वाली हूँ उससे आपकी कैसी भी इच्छा हो, धन संबंधी, बच्चों की पढ़ाई संबंधी, कैरियर संबंधी, बिजनेस संबंधी, किसी रिलेशनशिप को लेकर है, कोई आपको ऐसा लगता है कि किसी रिश्ते में खटास आ गई है, परिवार में बीमारियाँ ज़्यादा बढ़ गई है, क्लेश ज़्यादा हो गया है, कैसी भी समस्या है, यदि किसी ने आपका रुपया ले लिया है, आप पर कर्ज चढ़ा हुआ है, जो भी समस्या है अवश्य दूर होगी। आप सभी जानते होंगे कि तेज पत्ता एक मसाले के रूप में आप उपयोग में लेते हैं अपने घर में। जब आप कुछ ऐसी सामग्री बनाते हैं, छोले वगैरह बनाते हैं, कई लोग तेज पत्ते का उपयोग करते हैं। दक्षिण भारत में इसका उपयोग बहुत ज़्यादा मात्रा में किया जाता है, लेकिन इसमें इतना ज़्यादा हीलिंग पावर होता है, जब आप इसको नॉर्मल ही अपने घर में जलाते हैं तो इस घर में पॉजिटिविटी बढ़ जाती है, नेगेटिव ऊर्जा दूर हो जाती है। लेकिन आज जो तरीका बता रही हूँ, ये आपकी इच्छाएं जो काफ़ी समय से आपके मन में है लेकिन पूरी नहीं हो रही, यदि बहुत ही दुर्भाग्य का समय भी चल रहा है तो ये सौभाग्य के में बदल सकता है। आपको करना ये है, आप एक तेज पत्ता ले लें। तेज पत्ता कहीं से भी टूटा फूटा ना हो, ये बहुत आसानी से किराने की दुकान पर, परचून की दुकान पर मिल जाता है, आप जाकर ले सकते हैं। जो उसका सीधा हिस्सा होता है कि एक हिस्से पर उसकी शिराएँ होती हैं, वो शिराएँ वाले हिस्से पर नहीं करना है। आपका जो साफ वाला हिस्सा होता है उसे साफ कपड़े से साफ कर लें और आपकी मन की इच्छा बहुत कम शब्दों में, जैसे आपको धन प्राप्ति की इच्छा है, माँ लक्ष्मी की आप पे कमी है, वह इच्छा है, तो आप सिर्फ यह लिख सकते हैं कि मुझे धन चाहिए, या और अपने तरीके से सिर्फ बहुत कम शब्दों में लिखना है। आपका बच्चा या आप स्वयं विद्यार्थी हैं, पढ़ रहे हैं, आपको किसी करियर पर विजय प्राप्त करनी है, सफलता प्राप्त करनी है, तो आप यह लिख सकते हैं कि सीए बनना है या डॉक्टर बनना है या मुझे इतने नंबर चाहिए। जो भी घर में, घर से क्लेश दूर करो, यानी आपको कम से कम शब्दों में अपनी इच्छा। अब इच्छाएं भी अलग-अलग होती हैं, किसी को धन संबंधी इच्छा होती है, किसी की घर परिवार संबंधी, रिलेशन संबंधी कोई इच्छा होती है, जो परेशानी होती है उसे दूर करना होता है, और किसी की कैरियर संबंधी इच्छा। तो आप जब धन के लिए लिखते हैं तो आपको ग्रीन कलर के पेन से लिखना है। स्केच पेन से लिखते हैं तो इजीली लिखाएगा, क्योंकि तेज पत्ता सूखी सूखा पत्ता होता है, तो जब आप उस पर यदि पेन से लिखते हैं तो वो कटने फटने का डर रहेगा। आप स्केच पेन से इजीली लिख सकते हैं। ग्रीन पेन का यूज़ कीजिए। आप कोई संबंधों के लिए लिखते हैं, रिश्तों के लिए लिखते हैं, तो आप लाल रंग का पेन यूज़ करें। या और कोई समस्या है तो आप उसके लिए नीला रंग का पेन ले सकते हैं। लेकिन आपको इन बातों का ध्यान रखना है। जैसे आपका सबसे पहला प्रश्न होगा, हम किस दिन कर सकते हैं? ये सातों दिन में किसी दिन भी किया जा सकता है, लेकिन यदि बुधवार या रविवार यह कार्य करते हैं तो ज़्यादा श्रेष्ठ तरीके से होता है। आप कहेंगे कि कौन से समय पे करना उचित होगा? मैं तो कहूँगी जिस समय आपके घर में शांति हो, कोई टोकने वाला नहीं हो। इस कार्य में सफलता तभी मिलती है जब हमें कोई टोके ना। आप एकांत में कीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। और मैं यदि मेरे तरफ से आप पूछेंगे तो मैं कहूँगी कि या तो आप ब्रह्म मुहूर्त में करें या आप रात्रि में सबके सोने के बाद यह कार्य करें, ज़्यादा श्रेष्ठ रहेगा। उस समय आपको कोई टोकेगा भी नहीं और आप इजीली कर पाएंगे। सबसे अच्छा मुहूर्त इसके लिए ब्रह्म मुहूर्त हो सकता है। ब्रह्म मुहूर्त यानी सुबह साढ़े तीन चार बजे से लेकर छः बजे तक। आप साढ़े चार बजे करते हैं तो बहुत ही, क्योंकि वह समय बहुत अनुकूल होता है, उस समय हमें कोई टोकता भी नहीं है और उस समय सारी शक्तियाँ जो देव देव देवी देवता होते हैं उस समय सारे एकदम आपके लिए आपके आसपास मौजूद होते हैं और यूनिवर्स पूरा आपके साथ होता है। आप जो भी इच्छा करते हैं, जो भी मनोकामना करते हैं, पूरी होती है। यदि उस समय आप कोई मंत्र जो आपको कंठस्थ हो, जो आप करते हैं, यदि उस समय करते हैं तो आप मानकर चलिए वह कंठस्थ आपका हज़ार गुना आपका साथ देते हैं, आपके लिए पॉजिटिविटी लाते हैं।
मैं इस कार्य के लिए भी आपसे कहूँगी कि आप यदि ब्रह्म मुहूर्त में करते हैं तो आपके लिए बहुत ही श्रेष्ठ हो सकता है। आपको करना ये है कि आप सबसे पहले, अब आपको लगेगा कि आपको इससे पहले स्नान करना होगा, नहीं, बिल्कुल नहीं, ज़रूरी नहीं है। आप सुबह उठें, यदि आप जो भी आपके लिए सुबह करना ज़रूरी होता है उठते से वह कार्य कर लीजिए। आप कुल्ला कर लें और सिर्फ हाथ पैर मुंह ऐसे ही धो सकते हैं। उसके बाद एक साफ स्थान पर बैठ जाएं। ये भी ज़रूरी नहीं है कि आप अपने मंदिर के समक्ष बैठें, अपने इष्ट के समक्ष बैठें, क्योंकि ब्रह्म मुहूर्त एक ऐसा समय होता है या शांत समय एक ऐसा समय होता है कि हमारे आसपास हमारे इष्ट मौजूद होते हैं और आप जो मन से कामना करते हैं आपकी कामना पूरी होती है। आप कहीं भी आसन लगाकर बैठ जाएं। आपको आवश्यकता होगी एक तेज पत्ते की जो कहीं से कटा फिटा टूटा फूटा नहीं हो, एक पेन की, जो भी आपकी इच्छा है उससे संबंधित रंग का पेन ले लें और एक कपूर का छोटा सा टुकड़ा। अब आपको करना यह है कि आप सबसे पहले अपने मन की इच्छा लिखें बहुत ही कम शब्दों में। आपको सबसे पहले एक लाल रंग का पेन तो आपको आवश्यक होगा ही होगा, क्योंकि इसमें स्वास्तिक बनाना सबसे, जो भी आपके कहते हैं स्वास्तिक में, जब आप स्वास्तिक बनाते हैं तो ये मानकर चलिए कि आप अपने इष्ट को विराजित कर रहे हैं। और इस उपाय में सबसे पहला आपका कार्य होगा स्वास्तिक बनाना। सबसे पहले तेज पत्ते पर छोटा सा स्वास्तिक बना लें। स्वास्तिक पूर्ण बनना चाहिए। आसपास दोनों लाइनें, दो दो लाइनें होना बहुत कंपलसरी है। बीच में जो जगह होती है स्वास्तिक के, उसके बीच में चार बिंदिया, चारों हिस्से में चार बिंदिया भी लगाना ज़रूरी है। आपने स्वास्तिक बना लिया, अपने इष्ट को याद किया, स्मरण किया, फिर अपने मन की इच्छा बहुत कम शब्दों में लिखी और पॉजिटिविटी में लिखना है कि मुझे पैसा प्राप्त हो गया या मुझे सीए में सीए बन गया। जो भी आपकी इच्छा है आपको पॉजिटिविटी में लिखना है। नीचे आप thanks लिख सकते हैं, धन्यवाद लिख सकते हैं। यदि लिखते हैं तो बहुत ही श्रेष्ठ, नहीं लिखते हैं तो कोई ज़रूरी नहीं है। अब आपको करना यह है कि आप बैठ के बिल्कुल रिलैक्स होके करें। ये कार्य हड़बड़ी में नहीं करना है। ये मैं फिर से आपसे कह दूं कि आपको हड़बड़ी में बिल्कुल नहीं करना है। आप कोई भी धातु का बर्तन ले लें, दीपक हो तो दीपक बड़ा मिट्टी का दीपक ले लें, हवन कुंड है तो हवन कुंड सामने रख दें, उसमें तेज पत्ता रखना है। जो छोटा सा आपने कपूर का टुकड़ा लिया है, क्योंकि कपूर में वो शक्ति होती है जो आप आपने देखा होगा कि आप आरती क्यों करते हैं। आप शायद इस प्रश्न का उत्तर नहीं दे पाए, मैं बताती हूँ। आरती करने का मतलब होता है कि आपसे कोई पूजन पाठ में कोई गलती हुई है तो आपको उस गलती से निवृत्त होने का, मुक्ति पाने का बहुत अच्छा उपाय है आरती करना। जब आप आरती करते हैं तो माफ़ी मिल जाती है, उस गलती को दूर करने का एक मौका मिलता है। और कई जगह पर देखा जाए, वैसे अपने यहाँ बाती से आरती करने का रिवाज है और उसमें फिर बाद में अपन कपूर डालते हैं, लेकिन कई जगह देखा गया है सिर्फ कपूर से ही बाती, कपूर से ही आरती की जाती है, क्योंकि कपूर श्रेष्ठ होता है। आप जब देवी देवता का आह्वान करते हैं तो कपूर पूरी तरीके से वह वातावरण बना देता है जब आपके देवी देवता आपके समक्ष उपस्थित होते हैं। इसलिए कपूर बहुत ही ज़रूरी होता है पूजन पाठ में। आप तेज पत्ते पे थोड़ा सा कपूर रखें और कपूर जला दें, और जब जलने लगे आपने अपनी इच्छा लिखी, तेज पत्ते पर कपूर रख के जला दिया। उस कपूर को जलते ही आप तेज पत्ता जलना शुरू हो जाएगा। उस समय आप अपने मन की जो भी इच्छा है, जो भी प्रार्थना है, आप पॉजिटिविटी में करें। जो शब्द बोलें वो आपको पॉजिटिव वे में बोलना है कि मेरा एक कार्य हो गया है। जो भी आपके इष्ट हैं उनसे विनती कर सकते हैं, या सिर्फ देवी देवता कोई भी आप जिसको मानते हैं उनके समक्ष विनती कर सकते हैं, मन में उनका स्मरण करके विनती कर सकते हैं। ये कार्य आपको कितने दिन करना है? आपको तीन दिन तो करना ही करना है। ज़्यादा बड़ी इच्छा हो, कोई ऐसा लग रहा है बहुत समय से रुकी हुई है, इच्छा पूरी नहीं हो रही है, तो आप पाँच दिन अवश्य ये कार्य करें। एक विश पूरी, मतलब आप जब विनती करते हैं, एक विश को करने के बाद, एक बार ये उपाय करने के बाद आप कुछ दिन रुक कर दूसरे उपाय के लिए कम से कम एक वीक रुकें, उसके बाद दूसरे उपाय, दूसरी विश के लिए उपाय करें। यही वाला उपाय आपको मैंने पूरा बता दिया है। और ऐसा नहीं कि आपने ये कार्य कर दिया उसके बाद आप दूसरे दिन से सोचने लगे कि मेरे को करते करते पाँच दिन हो गया है और अब मेरी विश पूरी होगी, अवश्य होगी। इंतज़ार करें। पॉजिटिव विचार आपको नेगेटिव नहीं लाना है, क्योंकि आपके जो मन के थॉट होते हैं वही आपका कार्य सिद्ध करवाते हैं। आप धैर्य रखें, बहुत ही जल्दी और बहुत ही अच्छे से आपकी जो भी इच्छा है, जो भी आपने मनोकामना करी है, पूर्ण होगी। आप कर कर देखें। वैसे भी तेज़ पत्ते में और कपूर में अपने आपके घर की नेगेटिविटी दूर करने का बहुत ही ज़्यादा पावर है। अब नेगेटिविटी दूर होती है, आपका मन संतुलित होता है, अपने आप आपकी इच्छाएं पूरी होने लगती है। कर कर देखें विश्वास के साथ। यदि विश्वास के साथ करते हैं तो आपकी जो पॉजिटिविटी है वही आपका कार्य पूरा करने में आपकी मदद करेगी। आपके इष्ट आपके साथ होंगे, आप पर और आपके पूरे परिवार पर भोलेनाथ की कृपा हमेशा बनी रहे। ओम नमः शिवाय।